नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। TNP NEWS के खास कार्यक्रम अपना उत्तर प्रदेश में आपका स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं खबरों की। यूपी की योगी सरकार जल्द ही सत्रह पिछड़ी जातियों को अनुसूचित जाति का आरक्षण देने पर फैसला करने जा रही है। इसके लिए पूरी विधिक कार्रवाई नई सिरे से करने की तैयारी है। माना जा रहा है कि राज्य सरकार इसके लिए विधानसभा के आगामी मानसून सत्र में इन जातियों को आरक्षण देने का प्रस्ताव पास कर सकती है, जिसे संसद के दोनों सदनों से पारित करने के लिए केंद्र को भेजा जाएगा। वहीं उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने प्रदेश भर में गैर मान्यता प्राप्त मदरसों का सर्वेक्षण कराने का फैसला लिया है। सरकार के इस फैसले पर एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने केंद्र और यूपी सरकार पर निशाना साधा है और ट्वीट करते हुए लिखा है कि मोदी सरकार के मदरसों के आधुनिकीकरण की योजना के तहत सिर्फ यूपी में और पचास हजार शिक्षकों की कुल सात सौ पचास करोड़ तनख्वाह बकाया है। संसद भवन में मैंने यही सवाल उठाया और पूर्व अल्पसंख्यक कार्य मंत्री ने इस सवाल पर मुझे आश्वासन दिया था कि फंड जल्द ही तलिस्म कर दिया जाएगा। साथ ही आगे लिखा कि टीचरों की ऐसी हालत का क्या और कौन जिम्मेदार है, बकाया फंड देने के लिए सरकार को कौन से सर्वे की जरूरत है। आधुनिकीकरण के बहाने मदरसों को निशाना बनाया जा रहा है। बीजेपी शासित राज्यों में मदरसे को निशाना बनाया जा रहा है। जब मैंने इसकी मुखालफत की तो मुझ पर झूठा इल्जाम लगा दिया गया कि मैं मदरसों के खिलाफ आधुनिकीकरण की बात कर रहा हूं। वहीं सपा प्रमुख akhilesh yadav ने बीजेपी सरकार पर शिक्षा व्यवस्था को लेकर आरोप लगाया और कहा कि प्रदेश में शिक्षा व्यवस्था को पूरी तरह बर्बाद कर दिया गया है। मिशन कायाकल्प के नाम पर करोड़ों और अरबों रुपए फूंकने के बाद भी सरकारी स्कूलों के हालात में कोई सुधार नहीं हुआ है। तमाम स्कूल जर्जर भवन से चल रहे हैं, शिक्षकों का पद खाली है। बीजेपी सरकार और मुख्यमंत्री केवल वादों के सहारे ही अपना दिन बिता रहे हैं। बता दें कि इससे पहले भी सपा प्रमुख ने आरोप लगाया कि बीजेपी सरकार अब यूपी के ग्यारह हजार प्राथमिक विद्यालयों में भी पीपीपी मॉडल पर अपने चहेते पूंजीपतियों को देने की योजना बना रही है। गरीब बच्चों को कहां पढ़ाया जाएगा, इसकी चिंता सरकार को नहीं है। वहीं कांग्रेस के प्रदेश महासचिव सचिन चौधरी अमरोहा पहुंचे, जहां उन्होंने आयकर विभाग द्वारा दिए गए नोटिस को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि जो लोग सत्ता में बैठे हैं आयकर विभाग का नोटिस उन्हें जाना चाहिए, जिनके पास कोई पद नहीं है उन्हें जबरन परेशान किया जा रहा है। साथ ही सचिन चौधरी ने कहा कि मैंने अमरोहा लोकसभा से दो हज़ार उन्नीस में चुनाव लड़ा था, जिसको लेकर इन्हें अब डर सताने लगा है कि मैं कहीं दोबारा मैदान में ना आ जाऊं। उनतीस अगस्त को आयकर विभाग की तरफ से दिए गए नोटिस को लेकर उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार के विरोध में बढ़ती महंगाई को लेकर हल्ला बोल रैली को बिगाड़ने की साजिश की जा रही है, इसलिए कांग्रेस कार्यकर्ताओं को परेशान किया जा रहा है। वहीं सचिन ने कहा कि अमरोहा से दो हज़ार में चुनाव लड़ने की वजह से उनको इनकम टैक्स विभाग गाजियाबाद से नोटिस आया था, जिसमें उनका जवाब मांगा गया था। उन्होंने कहा, मैं ना तो विधायक हूं और ना ही सांसद, इसके बावजूद मुझे परेशान किया जा रहा है। वहीं अयोध्या में बन रहे भव्य ram mandir का निर्माण तेज गति से चल रहा है। जनवरी 24 तक भगवान राम अपने गर्भगृह में विराजमान हो जाएंगे और भक्तों को दर्शन देंगे। बता दें कि निर्माण समिति की दो दिवसीय बैठक के बाद ये फैसला लिया गया है कि मंदिर निर्माण की गति में तेजी लाई जाए ताकि अपने समय अनुसार प्रथम तल का काम पूर्ण हो सके। कार्य में तेजी लाने के लिए रामसेवकपुरम में चल रहे पत्थरों की तराशी को भी बढ़ा दिया गया है, जहां करीब 100 मजदूर रामलला के मंदिर में लगने वाले पत्थरों की तराशी कर रहे हैं। साथ ही मंदिर निर्माण में बेस प्लिंथ का काम पूरा हो गया है, वहीं अब सुपर स्ट्रक्चर के निर्माण का कार्य भी प्रारंभ कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में पुलिस ने डीएम के आदेश पर लेडी डॉन हसीना की करोड़ों रुपए की अवैध संपत्ति को कुर्क कर लिया है। जब्त की गई संपत्ति में उसकी जयंतपुर की कोठी भी शामिल है। हसीना को तीन महीने पहले ही मुरादाबाद की कोर्ट ने मादक पदार्थों की तस्करी के मामले में 10 साल कैद की सजा सुनाई थी। तभी से हसीना जेल में बंद है। हसीना की संपत्ति पर सरकारी सील लगने के बाद पुलिस विभाग की ओर से मोहल्ले में ढोल बजवाकर मुनादी की भी की गई थी। इसको लेकर मुरादाबाद के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक हेमंत कोटियाल ने बताया कि ये लेडी डॉन हसीना एक शातिर किस्म की अपराधी है, जिसके खिलाफ अलग-अलग थानों में जुआ, सट्टा और मादक पदार्थों की तस्करी के 26 से 27 मुकदमे दर्ज हैं। वहीं गोंडा में भूमाफियाओं के खिलाफ कार्रवाई की मांग करते हुए बीजेपी जिलाध्यक्ष ने डिप्टी सीएम को ज्ञापन सौंपा है। बता दें कि मामले में दर्जनों एफआईआर होने के बाद भी मास्टरमाइंड की गिरफ्तारी नहीं हो रही है, जिसको लेकर जिलाध्यक्ष अमर किशोर कश्यप ने उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक को भूमाफियाओं के बारे में अवगत कराया और भूमाफियाओं की जल्द से जल्द गिरफ्तारी की मांग भी उठाई है। उत्तर प्रदेश में बीते कई दिनों से यमुना और गंगा समेत कई नदियों में उफान पर हैं, जिसके कारण राज्य के कई जिले बाढ़ की चपेट में हैं। वाराणसी, प्रयागराज, गाजीपुर, बलिया समेत कई जिलों के निचले इलाकों में बाढ़ का पानी भरा हुआ है। वहीं कई बड़े नेता इस दौरान बाढ़ग्रस्त इलाकों का दौरा कर रहे हैं। इस बीच हमीरपुर का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें केंद्रीय मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति पीड़ितों के लिए रोटियां सेकती हुई नजर आई हैं। चलिए फिलहाल के लिए वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद खबरों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। रुक करते हैं अगली खबर का। वाराणसी के रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर में पुस्तक विमोचन कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान, उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक समेत अन्य बीजेपी के बड़े नेता मौजूद रहे। इस दौरान ब्रजेश पाठक ने कहा कि प्रदेश में हम कानून का राज स्थापित करेंगे। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि आम आदमी के लिए जीवन में बदलाव लाने का काम बीजेपी कर रही है और प्रदेश सरकार में योगी जी कानून का राज स्थापित कर रहे हैं। लोगों का मानना है कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी से बेहतर कोई सरकार नहीं हो सकती, इसलिए बीजेपी के वोट परसेंटेज में भी बढ़ोतरी हो रही है।
इस किताब पर एकेडमिक चर्चा हो सकती है और औपचारिक चर्चा। मैं तो कहता हूं कि एकेडमिक और औपचारिक चर्चा नहीं हो सकती।
आप जानते हैं आप जानते हैं कि विपक्षी दल और खासकर समाजवादी पार्टी बुरी तरह से डिरेल्ड हो चुके हैं। कई चुनाव में उन्हें जनता ने नकार दिया है। उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने 2014 में, फिर 2017 में, फिर 2019 में और 2022 में बुरी तरह से समाजवादी पार्टी से सभी विपक्षी दलों को परास्त किया।
वहीं गोंडा में महिला डॉक्टर सुदामा त्रिवेदी के तानाशाही रवैये से परेशान होकर वहां के कर्मचारियों ने धरना प्रदर्शन किया। कर्मचारियों ने महिला डॉक्टर पर अभद्रता समेत कई गंभीर आरोप लगाए हैं। ये पूरा मामला मनकापुर सीएचसी का बताया जा रहा है। साथ ही धरना दे रहे कर्मचारियों ने चिकित्सा अधीक्षक को ज्ञापन भी सौंपा है, लेकिन डॉक्टर और कर्मचारियों के बीच चल रही इस तनातनी का खामियाजा वहां के मरीजों को भुगतना पड़ रहा है, जिसकी वजह से इलाज के लिए आए एक व्यक्ति की मौत हो गई है।
धरना प्रदर्शन इसीलिए चल रहा कि सुषमा मैडम सुबह सुबह आती हैं, सारे जगह का फोटो खींचती हैं, सबको अभद्र गाली गलौज उल्टा सीधा बोलती हैं और निजी मतलब जो भी कार्य हम लोग करते हैं उसको सुचारू रूप से करने नहीं देती हैं। ऑपरेशन आज तक उन्होंने एक भी नहीं किया। ऑपरेशन वाले मरीज से पर्चा छीन के इधर उधर प्राइवेट नर्सिंग होमों में या इधर उधर टॉर्चर करके भेज देती है।
आपकी मांग क्या है?
हमारी मांग है सुषमा मैडम को यहाँ से हटाया जाए।
हमारे यहाँ डॉक्टर सुषमा द्विवेदी स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं जो संविदा पे हैं। लोगों का कहना है कि बहुत सभी कर्मचारियों से दुर्व्यवहार से बात करती हैं। यहाँ तक कि हमने सुना है मरीजों के साथ पर्चा छीन लेना, गाली गलौज देना और कर्मचारियों के साथ भी ये सब पहले भी हमको कई बार मौखिक रूप से समझाया गया है, लिखित रूप से समझाया गया है।
वहीं वाराणसी के लोहता थाना क्षेत्र में एक महिला ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। बता दें कि महिला के परिजनों ने ससुराल वालों पर दहेज उत्पीड़न का आरोप लगाया है। परिजनों का कहना है कि दामाद को पैसे न देने पर उनकी बेटी की हत्या कर दी गई। वहीं मौत की सूचना मिलते ही ससुराल वाले मौके से फरार हो गए हैं। पुलिस ने मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है और इसके साथ ही शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है।
वही एक लड़का है, वही काम करता है। छह लड़की है हमारे पास।
अच्छा।
और आदमी हमार जब ये दो लड़की की शादी हुई।
जब तीन तारीख रखाया तो लड़का का बाप कहा कि हमको पचास हज़ार दोगे तो हम अपने लड़का शादी करेंगे, है ना।
हाँ। अच्छा। हम्म।
तो हमारे आदमी तब था रहे तो वो कहें कि हम मांगे वाले की हम शादी ना करब।
हम्म हम्म। ठीक।
तो और एक आध दो दो लोग हमारे देवर दामाद सबे कहलन कि चला इनके कुछ कम दे दे। तो
लड़की की शादी कब हुई थी? कब की थी आप?
अढ़ाई साल बीस मार्च के बियाह भल बाईस के लॉकडाउन।
हाँ। बीस मार्च दो हज़ार बीस को?
हाँ हाँ।
क्या बच्चे बच्चे भी हैं?
हाँ एक एक बच्चा है साल भर का।
हाँ। क्या शादी से ही मामला ये चल रहा था दहेज के लेकर?
हाँ हाँ हाँ।
गोंडा के नगर कोतवाली क्षेत्र में दबंगों की दबंगई सामने आई है। बता दें कि पेट्रोल डलवाने आए एक दबंग ने पंप के कर्मचारी के साथ गाली गलौच और मारपीट की। विवाद की शुरुआत तेल डलवाने के दौरान हुई, जो कि मारपीट में तब्दील हो गई। मामले का वीडियो बनाकर किसी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया, जो कि अब वायरल हो रहा है। पीलीभीत में इन दिनों ट्रैफिक पुलिस एक्शन मोड में नजर आ रहा है। बता दें कि एसपी ट्रैफिक के निर्देश पर एक विशेष अभियान चलाया गया। इस दौरान पुलिस ने सभी वाहनों की चेकिंग की। इसके साथ ही नो पार्किंग जोन में खड़े वाहनों को भी चेक किया और उनके चालान काटे। साथ ही लोगों को ट्रैफिक नियमों के प्रति पुलिस ने जागरूक भी किया। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।